hi friends तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया मलाईदार ये कुल्फ़ी हमारी बन के तैयार है। तो ये हमने प्रीमिक्स से बनाई है। तो आज हम घर पर kulfi premix कैसे बनाते हैं और उससे कुल्फ़ी कैसे बनाते हैं इसकी रेसिपी देखेंगे। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पाँच ब्रेड के स्लाइस लिए हैं और इसके हमें टुकड़े बनाने हैं। तो ये देखिए, ये टुकड़े मैंने बना लिए हैं। इसे हम मिक्सी के जार में निकालेंगे और इसका पाउडर बनाएँगे। तो ये पाउडर भी हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हमें इसे रोस्ट करना है तो इसे पैन में निकालेंगे। ये प्रीमिक्स का पाउडर आप स्टोर करना चाहते हो तो इसे रोस्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो बिल्कुल धीमी गैस पर हमें एक से दो मिनट के लिए इसे रोस्ट करना है। ये प्रीमिक्स का पाउडर आप दो से तीन महीने के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये रोस्ट हो गया है। अब हमें गैस को बंद करना है और इसे हमें निकालना है। तो मैं गैस को बंद कर रही हूँ और इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी। ये पाउडर ठंडा हो गया है, इसे हम बाउल में निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू, बादाम और पिस्ता। इसका भी पाउडर बना के हम प्रीमिक्स में डालेंगे। तो ये डालना ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप डालेंगे तो इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसका भी हम पाउडर बना लेते हैं। तो ये देखिए, ये ड्राई फ्रूट्स का पाउडर बन के तैयार है, इसे भी हम इसी बाउल में डालेंगे। और यहाँ पे मैंने एक कप चीनी ली, एक कप से थोड़ा सा कम है, इसका भी पाउडर बना के हम इसी मिश्रण में डालेंगे। और यहाँ पे एक चम्मच हम इलायची का पाउडर डालेंगे और एक कप हमें मिल्क पाउडर डालनी है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो यहाँ पे आप चीनी की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा सकते हो। तो इन सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें कॉर्नफ्लावर और कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ और एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर। अगर आप चाहो तो दो चम्मच कॉर्नफ्लावर या दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर भी यहाँ पे डाल सकते हो। तो इसे भी अच्छे से मिलाएंगे। तो ये हमारा प्रीमिक्स बिल्कुल तैयार है। इसके ऊपर से हम थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। आपको जो पसंद है ड्राई फ्रूट्स वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो ये हमारा प्रीमिक्स बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार है। इसे आप एयर टाइट डब्बे में फ्रिज में रख के दो से तीन महीने तक के लिए स्टोर कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया रहेगा और जब चाहो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसे कुल्फ़ी कैसे बनाते हैं मैं आपको दिखाऊंगी।
यहाँ पे मैंने एक मेजरिंग कप लिया है और इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं और इस कप में हम ये प्रीमिक्स डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप ये प्रीमिक्स लिया है, या फिर इस बड़े चम्मच से मैंने दो चम्मच यहाँ पे प्रीमिक्स लिया है। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप दूध लिया है, इसी कप से नाप के डेढ़ कप मैंने दूध लिया है। दूध को थोड़ा सा मैंने गर्म कर लिया है और इसमें ये प्रीमिक्स डालेंगे, इसे अच्छे से मिलाएंगे। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाना है गैस पे रखने से पहले, वरना इसमें गुठलियाँ पड़ सकती हैं। तो इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो यहाँ पे आप एक से दो चम्मच चीनी डाल सकते हो। तो इसे मैंने अच्छे से मिलाया है। अब इसमें हम केसर डालेंगे। ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालिए। और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी मैंने यहाँ पे डाले हैं, इसे भी हम अच्छे से मिलाएंगे। अब मैंने इसे गैस पर रख दिया है और इसे चार से पाँच मिनट तक के लिए अच्छे से पकाना है। गैस हमें बिल्कुल मीडियम रखनी है। मीडियम गैस पर हमें इसे चार से पाँच मिनट तक के लिए पकाना है और लगातार चलाना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। अगर आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लग सकता है। तो ये देखिए, हमारी ये कुल्फ़ी का जो मिश्रण है बिल्कुल तैयार हो रहा है। ये देखिए, ये मैंने दो मिनट तक के लिए पकाया है और थोड़ा सा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इसे लगातार चलाना है और साथ-साथ साइड की जो मलाई है इसे भी निकालते जाना है। तो ये देखिए, मैं लगातार चला रही हूँ और ये साइड की मलाई भी निकाल रही हूँ। तो ये देखिए, चार मिनट हो गए हैं। ये कुल्फ़ी का जो मिश्रण है हमारा बहुत ही गाढ़ा बन के तैयार हो गया है। बस और एक मिनट तक हम इसे पकाएंगे तो ये हमारा मिश्रण बिल्कुल तैयार हो जाएगा। जो हमने इसमें केसर डाला था उससे इसका कलर बहुत ही बढ़िया आ गया है। तो मैंने इसे एक मिनट के लिए पकाया है, ये बिल्कुल तैयार हो गया है। मैंने गैस बंद कर दिया है। तो ये कुल्फ़ी का मिश्रण हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम इसे पूरा ठंडा कर लेते हैं, फिर हम इसे निकालेंगे। तो ये देखिए, ये कुल्फ़ी का मिश्रण हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो ठंडा होने के बाद ही हमें इसे मोल्ड में निकालना है। तो यहाँ पे मैंने एयर टाइट डब्बा लिया है, इसी में हम इसको निकालेंगे। अगर आपके पास कुल्फ़ी मोल्ड हो तो आप ये कुल्फ़ी उस मोल्ड में भी सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक एयर टाइट डब्बे में इसे सेट करने के लिए डाला है। ऊपर से हम एक प्लास्टिक का रैप लगाएंगे जिससे कुल्फ़ी में आइस क्रिस्टल नहीं जमा होंगे। तो इसे हमें फ्रीज़र में रखना है आठ से दस घंटे के लिए या फिर रात भर के लिए। तो इसे मैं फ्रीज़र में रख रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने रात भर के लिए इसे फ्रीज़र में रखा था।
तो ये देखिए, ये बढ़िया कुल्फ़ी हमारी बन के तैयार हो गई है, इसे हम निकालेंगे। तो ये देखिए, परफेक्ट ये मलाईदार कुल्फ़ी हमारी बन के तैयार हो गई है। इसे आप अपने हिसाब से गार्निश कर सकते हो, खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगी और झट से बनेगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना।